हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है और class-12 Chemistry NCERT में चैप्टर सिक्स स्टार्ट कर दिया हूं और ये पहला वीडियो है स्टूडेंट। चैप्टर सिक्स का नाम है धातुओं के निष्कर्षण एवं उनके प्रमुख यौगिकों का अध्ययन। मतलब इस चैप्टर में आपका जो भी धातु होगा, जैसे एल्यूमिनियम है, आयरन है, कॉपर है, इनके अपन अयस्क पढ़ेंगे, है ना। और इसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर हम पढ़ने वाले इनके शोधन के बारे में, जैसे निष्कर्षण, पूरा विधि, पूरा इसका उपयोग, जैसे इनके मिश्र धातुएं, तो इस चैप्टर में इसका पूरा सामान्य परिचय आप पढ़ेंगे। तो आज हम स्टार्टिंग करने जा रहे हैं एल्यूमिनियम का बेसिक जानकारी और एल्यूमिनियम का फिर शोधन पढ़ेंगे। इसके बाद निष्कर्षण, विद्युत अपघटन विधि, शोधन, जो भी स्टूडेंट आगे चलकर हम पूरा क्रम से आपको कराते चलेंगे। तो वीडियो आपको क्रम से मिलेंगे और पुराने वीडियो जो भी हैं वो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप लोग वहां से भी आप तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एल्यूमिनियम का जो परमाणु क्रमांक है वो कितना होता है, तेरह होता है। आपको पता होगा स्टूडेंट कि आवर्त सारणी में जो पूरा पीरियडिक टेबल है दो भागों में बटा है, एक तो आवर्त में, एक वर्ग में। आपको पता है कि अठारह वर्ग हैं और आपका जो आवर्त है वो टोटल सात है। आठ, अठारह वर्ग और सात आवर्त मिलाकर के आवर्त सारणी बन जाता है, जिनमें हम एस, पी, डी और एफ ब्लॉक के तत्वों को व्यवस्थित करके रखे हुए हैं। आपको पता है मेंडलीफ के आवर्त सारणी के आधार पर जो तेरहवां समूह है, अर्थात जो एल्यूमिनियम का जो समूह है वो पी ब्लॉक के अंतर्गत आता है, ठीक है। और ये जो वर्ग है वो तेरह नंबर में भी वर्ग में आता है एल्यूमिनियम, ठीक है। ये तो सामान्य बेसिक जानकारी है कि पी ब्लॉक का तत्व है, जो एल्यूमिनियम है वो पी ब्लॉक का तत्व है और तेरहवें वर्ग में आता है, ठीक है। किस वर्ग में आता है? तेरहवें वर्ग में। इसका संकेत है ए एल, परमाणु क्रमांक है तेरह। यदि हम बात करें प्यारे बच्चों की परमाणु भार, तो इससे दोगुना कर दो तो तेरह दूनी छब्बीस एक सत्ताईस, ठीक है। और ऑक्सीकरण अवस्था जो है प्लस थ्री दर्शाता है, कितना? प्लस थ्री दर्शाता है ऑक्सीकरण अवस्था, क्योंकि बाह्यतम कोश में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये तीन इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता रखता है, इस कारण से प्लस थ्री दर्शाता है। ओके, प्लस थ्री दर्शाता है क्योंकि बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन? तीन इलेक्ट्रॉन, और ये तीन इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता रखता है, इस कारण से प्लस थ्री ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन नंबर प्रदर्शित करता है। यदि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे, फिर आठ, फिर तीन, ये तो पता है बोरबरी के सिद्धांत के अनुसार पहले कोश में दो इलेक्ट्रॉन, फिर आठ, फिर तीन, ठीक है। यदि हम इसके आबाहु के आधार पर इसको हम भरें तो one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी वन हो गया। तो ये कुछ बेसिक जानकारी है और आज हम बेसिक जानकारी ही पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। ओके, आगे चलते हैं। आगे यदि हम बात करें कि जो एल्यूमिनियम है इसको सबसे पहले किसने बनाया था या किसने प्राप्त किया था, तो होलर नामक वैज्ञानिक थे, होलर रसायनज्ञ, जो कि अठारह सौ सत्ताईस में एल्यूमिनियम क्लोराइड के अपचयन के द्वारा एल्यूमिनियम को प्राप्त किया था, ठीक है ना। एल्यूमिनियम को सर्वप्रथम होलर ने, किसने? होलर ने सन अठारह सौ सत्ताईस में A L C L three यानी एल्यूमिनियम क्लोराइड के अपचयन द्वारा प्राप्त किया था। ओके प्यारे बच्चों, ठीक है ना, कि एल्यूमिनियम को सर्वप्रथम किसने? होलर ने बनाया। कब बनाया? अठारह सौ में, ठीक है, एल्यूमिनियम क्लोराइड के अपचयन द्वारा प्राप्त किया था। ठीक, इतना क्लियर है। आगे बात करते हैं, ये देखिए ये आपका ना केवल अभी ट्वेल्थ में काम आएगा, आगे चलकर आपको कंपटीशन एग्जाम में भी तैयारी करेंगे ना तो काम आएगा कि एल्यूमिनियम को सर्वप्रथम किसने, तो होलर ने अठारह सौ सत्ताईस में। कब? अठारह सौ सत्ताईस में, अठारह सौ सत्ताईस में एल्यूमिनियम क्लोराइड के अपचयन से बनाया। इतना क्लियर होना चाहिए। क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि सबसे पहले एल्यूमिनियम को किसके अपचयन द्वारा बनाया गया या किसके द्वारा प्राप्त किया गया, तो एल्यूमिनियम क्लोराइड के द्वारा। किसने प्राप्त किया? होलर ने। कब प्राप्त किया? अठारह सौ सत्ताईस में। यदि हम बात करें कि भूपर्पटी में यदि एल्यूमिनियम जो है वो किस रूप में पाया जाता है, तो ऑक्साइड और सिलिकाइड के रूप में पाया जाता है। यहाँ पे लिखा है कि जो एल्यूमिनियम है भूपर्पटी में ऑक्साइड और सिलिकाइड के रूप में पाया जाता है। किस रूप में प्यारे बच्चों? ऑक्साइड और सिलिकाइड के रूप में पाया जाता है। और यदि इसकी मात्रा की बात की जाए तो ये भूपर्पटी में ऑक्सीजन और सिलिकॉन के बाद तीसरा सर्वाधिक तत्व है। भूपर्पटी में सबसे ज्यादा पहले ऑक्सीजन, इसके बाद सिलिकॉन, फिर तीसरा नंबर में आता है एल्यूमिनियम। तो भूपर्पटी में तीसरा सर्वाधिक तत्व पाया जाता है। मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता, मुख्य रूप से खनिज के रूप में या अयस्क के रूप में ही पाया जाएगा। आगे बात करते हैं कि भारत में जो विश्व में, भारत जो है विश्व में माइका की पूर्ति में सबसे बड़ा देश है। मतलब सबसे ज्यादा माइका का जो पूर्ति करता है वो कौन है? भारत है। पूरे विश्व में पूर्ति सबसे ज्यादा कौन करता है? तो भारत करता है। यानी भारत में माइका सबसे ज्यादा मिलता है। अब माइका क्या है? एल्यूमिनियम का अयस्क है। माइका क्या है? एल्यूमिनियम का अयस्क है। तो एल्यूमिनियम के प्रमुख अयस्क के बारे में बात करते हैं, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है कि बॉक्साइट किसका अयस्क है। प्यारे बच्चों, बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो बॉक्साइट एक एल्यूमिनियम का अयस्क है जिसका फार्मूला है A L two O three into three H two O. क्या है? A L two O three into three H two O. Diaspore जो है A L two O three into H two O. सीधा ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का। डायस्पोर किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का। फेल्डस्पार किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का। माइका किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का। सीधे यही पूछा जाएगा प्यारे बच्चों कि बॉक्साइट किसका अयस्क है, तो फिर आप बताओ किसका? एल्यूमिनियम का। डायस्पोर किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का। फेल्डस्पार किसका अयस्क है? एल्यूमिनियम का। माइका किसका है? तो एल्यूमिनियम का। इसके बाद क्रायोलाइट, ये बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, क्रायोलाइट किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का। एलुमाइट, क्या? एलुमाइट। अब इनके सारे के सारे फार्मूले आप लोग तैयार कर लें। बॉक्साइट का होता है L two O three into three H two O, diaspore का A L two O three into H two O, feldspar का होता है K A L S three O eight, mica का K A L S I three O ten O H का होल ट्वाइस। और क्रायोलाइट तो मुख्य रूप से आपको बहुत मिलेगा प्यारे बच्चों आगे चलकर, तो क्रायोलाइट का आपको पता होना चाहिए N A three A L F six. क्या? N A three A L F six. Alumite K two S O four A L two S O four का whole thrice into four A L O H का होल थ्राइस। तो ये कुछ प्रमुख अयस्क हैं जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप में भी पूछे जा सकते हैं, तो आप लोगों को इनको तैयार कर लेना चाहिए। बिल्कुल लिख लें, नोट डाउन करें, पूरा विधिवत आपको लिखाया जाता है। और हाँ, यदि इसका आपको पीडीएफ लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट कर सकते हैं, हैंड रिटन नोट्स मिल जाएगा, आपको ज्यादा परेशानी नहीं होगी, आप आसानी से इसे तैयार कर सकते हैं।
कभी-कभी प्यारे बच्चों ये भी परिभाषा पूछ दिया जाता है कि खनिज क्या है, अयस्क क्या है, तो इसको भी आप लोग थोड़ा सा नोट डाउन कर लें कि प्रकृति में पृथ्वी तल में पाए जाने वाले रासायनिक पदार्थ जिन्हें खनन से प्राप्त करते हैं उन्हें खनिज कहते हैं। मतलब खनन से जो भी पदार्थ प्राप्त हो जाता है उसे हम खनिज कह लेते हैं। लेकिन कुछ खनिज ऐसे होते हैं जिनका निष्कर्षण आसानी से हम कर सकते हैं, कम खर्च से कर सकते हैं, उसे हम अयस्क कहते हैं। तो ये चीज़ आपको नोट डाउन कर लेना प्यारे बच्चों कि खनिज किसे कहते हैं, अयस्क किसे कहते हैं। तो खनिज क्या है? खनिज प्रकृति में, प्रकृति में या पृथ्वी तल से खोदा गया या पाया गया पदार्थ है जिसे आसानी से हम निकाल देते हैं जमीन तल से, उसे हम खनिज कहते हैं। पृथ्वी तल पर पाए जाने वाले जो भी रासायनिक पदार्थ उन्हें क्या कहेंगे? खनिज कहेंगे। लेकिन जिन्हें हम आसानी से निष्कर्षण कर सकते हैं, कम खर्च से निष्कर्षण कर सकते हैं, उसे अयस्क कहते हैं। इसलिए कहा जाता है प्यारे बच्चों कि सभी जो अयस्क है खनिज हो सकते हैं, लेकिन सभी खनिज जो है अयस्क नहीं हो सकते। ठीक है, ये नोट डाउन कर लेना, ऑब्जेक्टिव टाइप है ये क्वेश्चन, फिर आप मत कहना कि सर ये समझ में नहीं आया कि सभी खनिज अयस्क, सभी खनिज अयस्क नहीं हो सकते, लेकिन सभी अयस्क खनिज हो सकते हैं। ठीक है ना, सभी अयस्क खनिज हो सकते हैं, मतलब जो भी अयस्क है वो खनिज में आ सकता है, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं हो सकता। इतना क्लियर होना चाहिए। ओके, तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों आपका हो जाता है कंप्लीट। और आज के वीडियो यहीं तक था और कुछ बेसिक स्टार्ट करना था, और आप लोगों का कमेंट है ना मैं हमेशा देखता रहता हूं, तो आप लोग अपना राय भी बताइएगा कैसा लगा, और आप लोग क्या चाहते हैं कि तेजी गति से लाया जाए वीडियो, है ना, कितने लंबी वीडियो लाया जाए, क्योंकि अब थोड़ा सा कोर्स ज़्यादा आपको कराना पड़ेगा, मतलब थोड़ा लंबा वीडियो बनाना पड़ेगा तभी आपका कोर्स कंप्लीट हो पाएगा। तो आप लोग अपना राय जो है कमेंट बॉक्स में करना और बताना, और हाँ यार दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले और हम आप लोगों के लिए और नए वीडियो ला सकें। तो आप लोग जितना शेयर करेंगे, जितना आप लोगों का कमेंट रहेगा, जितना आपका थोड़ा सा सपोर्ट रहेगा, उतना हम आपके लिए करते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलेंगे इसी प्रकार अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।